Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि उत्तर प्रदेश लेखपाल की भर्ती के जो फॉर्म है वो भरना स्टार्ट हो चुके हैं। तो जिन लोगों ने पीईटी का एग्ज़ाम दिया है, जिन लोगों ने UPSSSC PET का एग्ज़ाम दिया है, प्रतिशत भले ही चाहे कितने भी हों, कितने भी मार्क्स हो, पच्चीस रुपये फीस है। पहली एडवाइस है मेरी, फॉर्म सभी लोग अप्लाई करना। अब वीडियो को एंड तक देखो कि कई लोग कह रहे हैं कि केवल और केवल पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा या शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। अगर पंद्रह गुना विद्यार्थियों को या पंद्रह गुना स्टूडेंट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा तो वैकेंसी है आठ हज़ार पिचासी, उसका पंद्रह गुना अगर हम निकालेंगे तो एक लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पचहत्तर ही निकल करके आ रहा। अब सुनते जाना, पीईटी में बीस लाख अभ्यर्थियों ने लगभग लगभग क्या करा था, फॉर्म अप्लाई किया था, ठीक है, बीस लाख या उन्नीस लाख के आसपास थे, ठीक है। एग्जाम दिया था लगभग सोलह से सत्रह लाख लोगों ने, ठीक है, सोलह से सत्रह लाख लोगों ने जो है वो एग्जाम दिया था। यानी कि पीईटी में कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने पीईटी का एग्जाम दिया, जो पीईटी के एस्पिरेंट है वो हैं सोलह से सत्रह लाख। हम कम से कम लेकर के चल रहे हैं, हम सोलह लाख ही लेकर के चल रहे हैं कि भैया सोलह लाख विद्यार्थी हैं, ठीक है। अब आप खुद बताओ, सोलह लाख विद्यार्थियों ने पीईटी का एग्जाम दिया, क्या केवल एक लाख विद्यार्थियों को या एक लाख पच्चीस हजार विद्यार्थियों को सिलेक्ट किया जाएगा? ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। अगर आप खुद बताओ, अगर पीईटी का बाउंडेशन नहीं होता तो इसी आठ हज़ार वैकेंसी पर कितने फॉर्म भरे जाते लेखपाल के? कम से कम अगर मैं बात करूं पंद्रह से सत्रह लाख फॉर्म भरे जाते। क्यों? क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस वैकेंसी किसकी थी, इस यूपीएसआई की थी, लगभग बारह से चौदह लाख फॉर्म उसमें भरे गए थे, ठीक है। इसी प्रकार आठ हज़ार पिचासी वैकेंसी किसकी है, यूपी लेखपाल की है। अगर पीटी का बाउंडेशन नहीं होता तो फॉर्म जो है वो लगातार कितने भरे जाते हैं आप सभी लोग, मैं अपने अनुमान से बताऊं तो लगभग पंद्रह से सत्रह लाख फॉर्म जो है वो इसमें अप्लाई किए जाते। तो कई लोग बोल रहे हैं कि सर अगर एक लाख इक्कीस हजार बच्चों को लिया तो केवल बानवे प्रतिशत से अधिक जिनका परसेंटाइल है केवल वही सेफ है, या साठ सठ पैंसठ पैंसठ सत्तर परसेंट वालों का क्या होगा, और किस किस को लेखपाल की तैयारी करना चाहिए, इन सारे क्वेश्चंस का आंसर मैं दूंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं Unacademy पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हिंदी पढ़ा रहा हूं, आपको मेरी क्लास तक कैसे पहुंचना है वो बता देता हूं। दोस्तों, जैसे ही आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो आपसे पूछेगा कि आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना है या आपको सिक्स से ट्वेल्थ तक पढ़ना है। तो मैं तो आपसे कहूंगा कि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं, ठीक है। आप किसी भी कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं, railway, bank, SSC, UPPSC, BPSC, RPSC, CPSC, कोई भी स्टेट पीसीएस को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जिस भी कैटेगरी को आप सिलेक्ट करना चाहें आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको UP UPSC CSC category choose कर लेता हूँ, मैंने चूज़ कर लिया। हिंदी में मुझे पढ़ना है तो मैंने इसको चूज़ कर लिया, ठीक है। किस भी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमने आगे बढ़ गए, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि आपने इस कैटेगरी को चूज़ किया है तो आप मेरे से नहीं पढ़ पाएंगे, जबकि मैं यूपीपीएससी कैटेगरी के अंतर्गत जो है वो पढ़ाता हूँ। ये Subscription अगर आप लेना चाहें तो Subscription ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि Unacademy और Unacademy प्लस में बहुत ज़्यादा फर्क है, ठीक है। Subscription के बारे में भी मैं आपको बता दूंगा किसी और वीडियो में। तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो आपको मेरा नाम सर्च करना है, ठीक है। मेरा नाम क्या है, तारिक सरवर, तारिक सरवर, ठीक है, तारिक सरवर। तो मैं आपको मिल जाऊंगा। देखो तारिक सरवर, ये मैंने, ये मिल गया, ये मैं आपको यूपीपीएससी कैटेगरी के अंदर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आप कोई भी क्लास होगी मेरी, ठीक है, जैसे ही आप किसी भी क्लास पर क्लिक करेंगे तो कोई भी आप मेरी क्लास पर क्लिक कर सकते हैं। मेरी सारी क्लास जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। जैसे मैंने ग्रामीण परिवेश की ये अभी लेखपाल के लिए क्लास ली, ठीक है, तो इस पे जैसे ही सिलेक्ट करा तो आपसे वॉच क्लास, वॉच क्लास पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर कोई ऑप्शंस नहीं आएगा, लेकिन आपके पास ऑप्शंस आएगा अनलॉक क्लास। अनलॉक क्लास क्यों करना पड़ेगी वो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि आप मेरी क्लास पहली बार देख रहे होंगे। अगर आप पहली बार मेरी क्लास देख रहे हैं तो आपको मेरी क्लास को अनलॉक करना पड़ेगा। और अनलॉक कोड क्या है मेरा, Indian Study. Indian Study जो चैनल का नाम है वही मेरा अनलॉक कोड है, क्लास अनलॉक कोड। तो इसको अप्लाई करना, विदाउट स्पेस क्लास आपकी अनलॉक हो जाएगी, बिल्कुल फ्री ऑफ क्लास है, आराम से आप जो है वो देख सकते हैं। सबसे पहले तो आप ये जान लो, जिन लोगों ने पीईटी का एग्जाम दिया है, भले ही चाहे आप कितने भी प्रतिशत हो आपके या कितना भी परसेंटाइल आपका आया हो, आपको लेखपाल का फॉर्म अप्लाई करना है। पच्चीस रुपये फीस है, बहुत ज़्यादा फीस नहीं है, ठीक है, केवल पच्चीस रुपये फीस है। तो अगर पच्चीस रुपये फीस है तो आपको फॉर्म जो है वो सभी लोगों को भरना है। पहली बात तो सभी ये बात सभी लोग ध्यान कर लीजिए, ठीक है। सेकंड बात, लेखपाल की जो syllabus है वो क्या है, हिंदी आना है, मैथ आना है, ठीक है, जीके आना है और ग्रामीण परिवेश आना है। एक अलग से टॉपिक कौन सा है, ग्रामीण परिवेश। बाकी तीन टॉपिक ऐसे टॉपिक हैं जो कांस्टेबल में भी आना है, जो यूपीएसआई की जिन लोगों ने तैयारी करी उसमें भी वो आए थे, ठीक है, और जो लेखपाल में भी आना है। तो इन तीनों पोर्शन में हमको ज़्यादा काम नहीं करना है। आप सोचो कि हमको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी, तो इन तीनों पोर्शन में हमको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, जो कुछ मेहनत करनी वो ग्रामीण परिवेश में करनी है, ठीक है। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि क्या मेरा कल के दिन मैं शॉर्ट लिस्ट हूंगा या नहीं हूंगा, ये आपके अंदर असमंजस बना हुआ है कि किसी के साठ परसेंटाइल हैं, किसी के बासठ परसेंटाइल हैं, किसी के पैंसठ हैं, किसी के पचपन भी हैं। तो वो, वो बच्चे ये सोच रहे हैं कि मैं फॉर्म भर दूं और फिर उसके बाद लेखपाल की तैयारी में जुड़ जाऊं, और फिर जब शॉर्ट लिस्टेड हो तो कहीं ऐसा ना हो कि मेरा नंबर ना आए, और मेरा नंबर नहीं आएगा तो ये मेरी मेहनत तो बेकार जाएगी। ध्यान रखना, सबसे पहली बात, पढ़ा हुआ एक अक्षर भी आपका बर्बाद नहीं जाता, इस बात को ध्यान रखना।
वो कहीं ना कहीं ज़रूर आपको काम आएगा। आप ये सोचो कि मैं लेखपाल के लिए मेहनत कर रहा हूँ और शॉर्ट लिस्ट में नहीं हो पाया तो फिर जो है वो पूरी मेहनत बर्बाद गई, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मैं तो चाहूँगा कि लगभग ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को जो है वो शॉर्ट लिस्टेड किया जाए, ठीक है। मैं अपने अनुमान से अगर मैं आपको बताऊं कि अगर 16 से 17 लाख लोग ऐसे हैं जिन्होंने पीएटी का एग्ज़ाम दिया है, तो केवल 1,21,000 विद्यार्थियों को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। इतने कम विद्यार्थियों को शॉर्टलिस्टेड जो है वो नहीं किया जाएगा। मेरा ऐसा अनुमान है ये लोग कम से कम 5 से 6 लाख, जी हाँ दोस्तों, कम से कम 5 से 6 लाख विद्यार्थियों को जो है, हो सकता है और भी ज़्यादा हो जाए, 6 से 7 लाख विद्यार्थियों को जो है वो शॉर्टलिस्टेड करें। और जब 6 से 7 लाख विद्यार्थियों को शॉर्ट लिस्टेड करेंगे तो हम मान ले रहे हैं 6 से 7 लाख विद्यार्थी, देखना हम मान ले रहे हैं 6 से 7 लाख विद्यार्थी, तो 6 से 7 लाख विद्यार्थी कब आएंगे? 100% में से लगभग लगभग हम 40 का मल्टीप्लाई हम किस में कर दें, जल्दी बताओ। जितने विद्यार्थियों ने क्या दिया, एग्जाम दिया, 16 लाख मान करके चल रहे हैं हम, 16 16 चौके चौंसठ, तो देखो छः लाख चालीस हज़ार, छः लाख चालीस हज़ार। ये 40% कौन से हैं? ये 40% वो नहीं है जिन लोगों का परसेंटाइल 60 है, तो 40% बच्चे जो है वो उनसे आगे है, तो ये 40% आगे वाला प्रतिशत है, इस बात को ध्यान रखना। जैसे परसेंटाइल आपका 60 है तो 40% बच्चे आपसे आगे हैं, 40 का मल्टीप्लाई टोटल में करवा दो तो 6,40,000 विद्यार्थियों को जो है वो लगभग लगभग जो है वो सिलेक्ट किए जाने की आशंका है, है ना। तो जिनका परसेंटाइल 60 है, 62 है, 65 है, ये सभी लोग जो है वो मेरे अकॉर्डिंग सेफ हैं। बाकी भर्ती बोर्ड क्या करता है वो शॉर्ट लिस्टिंग के दौरान जो है वो उस दिन पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको बता दूं, अब कई बच्चों का परसेंटाइल 55 भी होगा, 52 भी होगा, 53 भी होगा, तो बच्चे आपकी कैटेगरी भी होगी कुछ, है ना। तो कैटेगरी अगर वाइज देखें तो आपकी कैटेगरी भी होगी, तो आप उस कैटेगरी में किस हिसाब से आ, आयोग के अनुसार जो है वो सूटेबल बैठ जाते हैं तो आपको भी सिलेक्टेड किया जाएगा। तो मैं ओवरऑल अगर बात करूं घुमा फिरा करके, मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि अगर आप लोगों ने पीईटी का एग्जाम दिया और आपका परसेंटाइल 55 से ऊपर है, आपका प्रतिशत 55 से ऊपर है, 60 से ऊपर है, तो आप लोग जो है वो सभी लोग यूपी लेखपाल की तैयारी करो, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, क्योंकि जिस दिन शॉर्ट लिस्टिंग होगी और आपका नंबर आ गया और आपने पिछली तैयारी नहीं की होंगी तो आपको बहुत ज़्यादा पछतावा होने वाला है, इस बात को ध्यान रखना। और मैं आपको पहले ही बता देता हूं, मैं यूपी लेखपाल के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेट डेली प्रोवाइड करवा रहा हूं। अभी उस पर ज़्यादातर प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिल रही, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं सभी लोग फॉर्म भरने में बिजी हैं। जैसे ही फॉर्म भर के हो जाएंगे फ्री, फिर उन लोगों को तो मैं आपसे ये बोलूँगा कि हाँ, जब पीईटी की वैकेंसी आई थी तब पंद्रह गुना उन्होंने बोला था कि जो भी जो भी vacancy UP triple S C PET के थ्रू, यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू निकलेंगी उसका पंद्रह विद्या पंद्रह गुना विद्यार्थियों को शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा। लेकिन सोलह लाख में से पंद्रह गुना और आठ हज़ार का तो लगभग एक लाख इक्कीस हज़ार निकल करके आ रहा है, ऐसा बहुत कम मुमकिन है। अब फिर आयोग क्या करता है वो तो फिर भैया आयोग के ऊपर डिपेंड करता है। हो सकता है कि पंद्रह गुना भी सिलेक्ट कर ले, लेकिन इसकी संभावना बिल्कुल ना के बराबर है, इस बात को ध्यान रखना। तो सभी लोग जो है वो पी यूपी लेखपाल की तैयारी में जुटे रहें। आपको कहीं भी किसी भी अफवाह पर ध्यान नहीं देना है, ना ही रूमर्स पे ध्यान देना है, केवल अपनी तैयारी करते रहना है। जिस दिन शॉर्ट लिस्टेड होंगे आप लोग, वो आपको खुद पता चल जाएगा कि एक्चुअल में मैंने बात सही बोली थी या नहीं। ठीक है, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग प्रॉपर तैयारी करते रहें। हिंदी का प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट और ग्रामीण परिवेश का प्रैक्टिस सेट मैं डेली बेसिस पे आपको प्रोवाइड करवा ही रहा हूँ। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।